So hello guys welcome back to carosiast मेरा नाम है Dikshant vyas और एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आ चुका हूँ। और आज की इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसी कार के बारे में बात करने वाले हैं जिसके मैन्युफैक्चर ने अभी रिसेंटली इंडिया के अंदर अपना सारा जो प्रोडक्शन वगैरह है वो बंद कर दिया था। हम बात करने वाले हैं ford के बारे में। ford ने अभी रिसेंटली ऑफिशियली एक डिटेल्ड रिपोर्ट के अंदर ये डिक्लेयर कर दिया था कि वो जो इंडियन मार्केट है उसके अंदर अपना सारा प्रोडक्शन जो है वो बंद करने वाली है और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है उनके अंदर प्रोडक्शन बंद होने वाला है। इसी कारण जो इनके फैन बॉयज़ हैं, इनकी स्पेशली इनकी एस के, जैसे कि इको स्पोर्ट हो गया, Endeavour हो गया, उनके फ़ैन का जो दिल है मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से टूट गया था। लेकिन एक रिसेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली इन फैंस के चेहरों पे वापस हंसी आने वाली है, क्योंकि जो Ford Endeavour है वो शायद इंडियन मार्केट के अंदर फिर से एक कमबैक कर सकती है। इको स्पोर्ट जो है मतलब काफ़ी ज़्यादा बजट फ्रेंडली कार थी और उसकी सेल्स वगैरह भी जो अब इतनी अच्छी नहीं थी, क्योंकि सेगमेंट के अंदर इतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन था और बाकी की जो इस सेगमेंट के अंदर टोटल आठ कार आती है उसके अंदर से जो सात कार है वो इको स्पोर्ट के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा फीचर लोडेड थी। तो किसी भी तरीके से अपने इको स्पोर्ट का इंडियन मार्केट के अंदर कमबैक होना फिलहाल बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन टीम बीएचपी की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ford जो है वो Endeavour एसयूवी को वापस इंडियन मार्केट के अंदर लाने की कोशिश कर रही है। Ford Endeavour जो है वो ford की एक फ्लैगशिप एसयूवी थी इंडियन मार्केट के अंदर, जो कि इंडिया के अंदर चेन्नई के जो प्लांट था उसके अंदर मैन्युफैक्चर होती थी। लेकिन चेन्नई के अलावा ये कार थाईलैंड, वियतनाम और चाइना जैसी कंट्रीज़ के अंदर भी प्रोड्यूस होती थी, जहाँ पे इसका नाम ford एवरेस्ट रखा गया था। ford ने Endeavour का प्रोडक्शन कंटिन्यू रखने के लिए बहुत सारे कार मैन्युफैक्चरर के साथ एक कॉन्ट्रेक्चुअल डील करने की भी कोशिश करी थी, लेकिन वो सारे अटैम्प्ट जो है वो फेल हो गए थे, जिसके कारण फिर ford ने फोर्सफुली अपने जो सारे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है उन सबको बंद कर दिया था। लेकिन अब अगर Ford Endeavour को इंडिया के अंदर लाना चाहता है तो उसको अब CBU रूट के थ्रू लाना पड़ेगा, जिसके कारण इसकी जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाइक हो जाएगी और इसी कारण जो अपना सेगमेंट लीडर है फॉर्चूनर, उससे भी जो Endeavour है वो काफ़ी ज़्यादा महंगी हो जाएगी। ford ने जैसा कि पहले ही कंफर्म कर दिया है कि वो अब अपने CBU प्रोडक्ट्स पे फोकस करेगा, जिसके अंदर पहली कार रहने वाली ford मस्टैंग और एक रहने वाली मस्टैंग बेस्ट जो इलेक्ट्रिक कार है वो। और जो Endeavour है इसकी इतनी ज़्यादा इंडियन मार्केट के अंदर पॉपुलैरिटी और इतनी बढ़िया सेल्स देख के जो ford है वो Endeavour को भी वापस इंडियन मार्केट के अंदर लाने की कोशिश कर रहा है, जिसके अंदर ये कार CBU रूट से डायरेक्टली थाईलैंड से इंपोर्ट कराई जाएगी। अगर ऐसा कुछ होता है तो जो Ford Endeavour जैसा फिलहाल ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन था, अगर कोई फॉर्च्यूनर से हटके इसी सेगमेंट के अंदर कोई कार लेना चाहता है तो उसके डायरेक्ट कॉम्पिटिशन था Endeavour. लेकिन अगर CBU रूट के थ्रू Endeavour इंडियन मार्केट के अंदर आती है तो इसकी प्राइस काफ़ी अच्छे खासे तरीके से बढ़ने वाली है, क्योंकि इसके अंदर इंपोर्ट ड्यूटीज़ और जो टैक्सेस है वो लग जाएंगे, तो इसकी प्राइस कहीं ना कहीं सिक्सटी लैक्स के आसपास पहुंच जाएगी, जिसके कारण जो फॉर्च्यूनर है वो काफ़ी ज़्यादा एक चीपर ऑप्शन हो जाएगा Endeavour के मुकाबले। लेकिन फॉर्च्यूनर की प्राइसेस भी है वो मतलब अभी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। Fortuner Legender four by four की प्राइस फिफ्टी लैक्स के आसपास आ जाती है ऑन रोड, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव कार है और जो फीचर्स Endeavour ऑफर कर रहा है उस हिसाब से सिक्सटी लैक्स वर्थ इट रह जाएंगे Endeavour के लिए अभी भी। और अगर अब Ford Endeavour जो है वो CBU रूट के थ्रू इंडिया के अंदर आती है तो इसके अंदर काफ़ी अच्छे खासे इंप्रूवमेंट होने वाले हैं। जैसे कि अभी यहाँ पे एक सबसे बड़ी कमी थी कि इसके अंदर टू लीटर का इंजन आता था जो सिंगल टर्बो पावर था, लेकिन अब जो इंजन आएगा वो आने वाला है टू लीटर का four cylinder BiTurbo diesel engine, जो कि दो टर्बो चार्जर यूज़ करता है, जबकि इंडिया के अंदर करंटली चलने वाला जो इंजन था उसके अंदर सिर्फ एक सिंगल टर्बो चार्जर यूज़ होता था। नया इंजन जो है ये प्रोड्यूस करेगा 211 bhp की पावर और 500 न्यूटन मीटर का टॉर्क। ये जो BiTurbo engine है ये सिंगल टर्बो इंजन वाले काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होगा और काफ़ी अच्छी खासी जो पावर है ये यहाँ पे प्रोड्यूस करेगा। इसका जो गियर बॉक्स ऑप्शन है वो ten speed automatic gear box ही रहने वाला है, इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं होगा और इसके अंदर हमें standard four wheel drive system जो है वो मिलने ही वाला है। उसके साथ अपडेटेड इंजन के साथ जो Ford Endeavour है इसके अंदर हमें काफ़ी अच्छे खासे जो फीचर्स है जो कि ग्लोबल स्पेक मॉडल के अंदर आते थे, जो अभी फिलहाल Endeavour के अंदर नहीं आते थे, वो भी इंडियन स्पेक मॉडल के अंदर अवेलेबल हो जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you.